साजिश वाली सीडी का भंड़ा फो पॉलेटिक्स वाली सीडी का रियालिटी टेस्ट अब तक देखी वारा सीडी अब हम दिखाएंगे असली सीडी IBC 24 दिखाएगा सीडी के करदारों का असली चहरा IBC 24 बताएगा बवाली सीडी का पूरा सच IBC 24 दिखाएगा कैसे बनी सबसे संसनी खेट सीडी आज IBC 24 करने वाला है सारे सस्पेंस का दे एंड तो लीजे साब वो वक्ता चुका है हमारी खास पेशकश लगातार जारी है एक सीडी जो वाइरल हुई भूचाल ला दिया प्रदेश से लेकर देश की सियासत में इस वक्त इसकी चर्चा है वाइरल सीडी में जो है वो बेहत अश्लील है सरा सर आपतिजनक है इसमें जो शक्स नजर आ रहा है उसके बारे में ये दावा है कि वो 36 गर सरकार के मंद्री राजेश मुरत है एक बार की तस्वीर को देखकर कोई भी ये कहेगा कि ये वही है पर जब मामला एक जम्मदार पद पर बैठे व्यक्ति का हो जब मामला एक जन प्रतेधी का हो तो किसी भी नतीजे पर पहुँचने से पहले उसे देखने, जानने और परखने की बहुत जरूरत होती है सोशल मीडिया की समाज के प्रती कोई सीधी जम्मदारी नहीं है यह हम सब जानते हैं हम सब इसका प्रयोग करते हैं इसकी चपेट में भी आते हैं इसके चंगल में भी फसते हैं इसका हिस्सा भी बनते हैं नायों से तर्पों के तराजूँ में सच को तॉलने की जरूरत महसूस होती पर एक जिम्मेदार निउस चैनल के तौर पर हमारी ये जिम्मेवारी है कि हम लोगों को गुम्रा होने से बचाएं, उन्हें सच के हर पहलू से वाकिफ कराएं, और ये बताएं कि दरसल असलियत है क्या, असली कहानी है क्या, आई बीसी 24 ने हमेशा अपनी जिम्मेदारी का भार उठाया है और आज भी हम इस बात को उठा रहे हैं, तमाम जोकिन के बावजूद इस बार भी हमने सच को किसी कीमत पर कॉम्परमाइज नहीं किया, उजागर करने का फैसला किया और बाकाइदा सच की परताल में लगे रहे, अशलील वीडियो क्लिप पर मचे बवाल क बीच में हमारी इन्वेस्टिगेटिव टीम उस मूल सीडी को आसिल करने में कामियाब हो पाई, जिसके बूते हम आज ये सच आपके सामने प्रमाण के साथ रख रहे हैं, हम जनता याने आपकी अदालत में असली और नकली ये दोनों सीडी रखते हैं, हम आपको जो दिख के बकर लाएगे. हमें इसलिए दिखानी पड़ रही है, कि तभी आपको असली और नकली सीडी का सच पता लगेगा, जब तक जो सीडी वाइरल है, उसे हम नहीं दिखाएंगे, ये कैसे हम बताएंगे कि असली सीडी क्या है, तो केबल ये है, इसलिए IPC24 सीडी को इस समय दिखा रहा है, जो हमने अब ही तक नहीं दिखाई, चुकि हम बताना चाते हैं कि असली सीडी क्या है, जो इस समय आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, वो सीडी है जो की वाइरल हुई है, और इसको हमने नाम दिया है नकली सीडी, चुकि हमें पता है कि असली सीडी हमारे पास है, तो ये जो अभी आप देख रहे हैं ये नकली सीडी है जो सीडी आप देख रहे हैं जो नकली सीडी है जरा गौल से देखिएगा इस सीडी के एक एक अंश को आप वो देख रहे हैं जो आपके बीच पहुँचा आप वो देख रहे हैं जिसके बारे मैं सच होने का दावा किया गया आप वो देख रहे हैं जिसको लेकर बवाल मचा चलिए हमारे साथ में रभी जी मौझूद है रभी जी यह जो चीज़े हम देख रहे हैं दर्शकों के मन में सवाल आ सकता है एक बारगी कि दोनों सीडी उनको एक जैसी दिख रहे हैं लेकिन इसमें सच जूनना इतना मुश्किल भी नहीं मैं अपने न्यूजरूम को कहूँगा कि यह दोनों जो है वो दो विड़ो में करके दिखाएं तो लोगों को और क्लियर होगा कि किस तरीके से इन सीरीज बे जो है वो सबानता कितनी है असली और नकली उसमें और फिर खेल कहां किया गया है यह हम दिरे आगे बताएंगे ले कि जब हम सच्चा ही आपके सामने लाएंगे तो आप भी चौक जाएंगे जिस तरीके से जब हमने हमारी जाच में यह सामने आया तो हम चौके कि किस तरीके से ये पूरा घटना को अंजाम दिया गया यह आप मैं न्यूजरूम से कहूँगा कि दो विड़ों में करके यह जो असली CD है यह वो CD है जो ABC 24 के पास है जो हमने खोजबीन के निकाली है जो आपको यह बताएगी कि आखिर असली CD में क्या था और उसको नकली CD में किस तरही से बदल कर यह पूरा उसको वाईरल किया गया या उसको डिस्टिब्यूट किया गया तो अगर आप पर एंगल है, जितने आर्टिकल रखे हुए हैं उसमें, चाहे वो रजाई हो, चाहे वो शीशा हो, ड्रेसिंग टेबल हो, उसके उपर रखा हुआ मेकप का समान हो, एक रजाई के उपर नीले रंग का कपड़ा पड़ा हुआ है, वो हो, एक दम ये हुब हुँ, दोनों सीड कि एकडम एक जैसी है, दोनों पिक्चर एकडम एक जैसी है, लेकिन, IBC 24 आपको बता रहा है, कि इसमें एक असली है, और एक नकली है, नकली वो है, जिसके साथ चेरचाल की गई है, और क्या चेरचाल की गई है, ये भी आप हमारे साथ बने रही हैं, आपको बताएंगे, इसमें कानूनन क्या पेचीद गिया हैं ये भी हम आपको बताएंगे हमारे साथ स्टूडियों में डॉन्व पार्टी के प्रवक्ता मौजूद है जीनियर नेता मौजूद है उनसे भी हम बात करेंगे कि समें आगे बताएंगे पुनीत इसमें क्या हो रहागी है मैं अपने दर्शकों को ये बता दूँ जैसा आप बता रहे थे बहुत डिटेल में जो रभी जी कह रहा है ज़रा एक बार इस पर गौर कीज़ेगा और इससे भी पहले कि मैं आपको डिटेल में दिखाऊं बताऊं और इस जो ब्लर तस्वीर है इसमें पीछे क्या चिपाए इसकी सचाए आपके सामने रखे है कैसे छेड़ा नी की गई ये आपके सामने रखे हैं justement एक्सपर्ट से वे बातचीत करें से पर reaction लें अब देखिए ज़रा एक बार फिर से IBC 24 का सबसे बड़ा खुलासा एक तरफ असली CD एक तरफ नकली CD असली CD इसमें और नकली CD इसमें दोनों में तकरीबन एक जैसा scene एक जैसा angle एक जैसे article वही आईना वही मेकप का सामान वही रजाई वही कपड़ा वही पलंग और उस पर होती हुई वैसी ही हरकते हैं जैसी आपको दोनों में दिख रहे हैं आपको एक बार गी लग सकता है कि दोनों एक ही हैं लेकिन ये हम आपको दावे की साथ कहते हैं कि एक जिसे हम नकली कह रहे हैं ये छेड़खानी करके मौर्फिंग करके इसको बनावट के साथ में पेश किया है सच को छिपाने की कोशिश की है और एक असली सीडी है जो 13 मिनिट की है जो नकली है वो एक मिनिट कुछ सेकेंड की है तो इस पर आप भी अपनी राय पर सवालम तक फॉरण इसी समय हमारे जो ट्विटर एंडल इसके उपर दे सकते हैं, जुड़ सकते हैं, हैश्टेग सेक, सीडी का सच, इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं पुनित दर्शक कह रहा है कि camera quality बहुत पूर है देखें यह कोई camera से shoot किवी मैं दर्शको को बता दू कि नकली CD की quality इसलिए भी बहुत पूर दिख रही है कि जिस तरीके से आपने जो भी तक हमने report बता है कि उसकी copies बनाई गई इतनी सारी copies अब हमें यह नहीं पता कि यह कौन सी copies का version है कोई भी digital चीज़ को अगर आप copies करते जाए तो उसकी जो quality है वो पूर होती जाती है और जो असली CD है वो इसलिए जादा bright दिख रही है क्योंकि उसका original source हमारे पास है वो हमारे पास है केबल अभी हमने ना उसकी कोई copy की है ना हमने किसी को बाटा है आप जो हमारे दर्शक है उसको सबसे पहली बार अपनी इस TV स्कीन पर उस CD को देख रहे है इसलिए उसकी quality बहतर है जो नकली CD है उसकी quality खराब गुना लाजमी है क्योंकि वो कौन से version पर है कितनी उसकी copies हो चुकी है ये हमें नहीं पता ये इसकी सत्यता नहीं है दूसरी बात ये जो CDs हैं ये हमको अपने source से मिली है ये तो publicly available है एक जो दूसरी जो हम दिखा रहे हैं वो हमें अपने source से मिली है मैं एक बार फिर से कह दू कि हमने भी इसकी कोई जाच नहीं कराई है क्योंकि नेता सबसे पहले ये बोलेंगे कि भाई आपने इसकी क्या जाच कराई ये क्या कराई तो मेरा दो सवाल है उसमें दो चीज़ होगी कि भाई जो CD बाटी गई उसकी भी अभी कोई जाच नहीं हुई है और ये जो दिखा रहे है इसकी कोई जाच नहीं है तो इसकी सत्यता की कोई गारंटी हम नहीं लेते लेकिन जो हमारे पास आया वो सारी चीज़ हम आपके सामने रखेंगे आपके सामने हम सारे सवाल रखेंगे और उसके सामने ये आप के उपर होगा कि क्या सच है क्या जूट ये आपको पता लग जाएगा सबसे बड़ी बात है रभी जी कि जैसा आप बता रहे हैं एक बार फिर से दर्शकों को क्लियर करते हैं कि जो असली चीज होती है जिसकी कॉपी नहीं बनी होती है जो जितना असली कंटेंड के करीब होती है उसकी brightness उसकी सफाई या उसका हम ये कह सकते sharpness कहीं ज्यादा होती है और साथी साथ में आपको ये भी बता दें कि बलर करना हमारी मजबूरी है क्योंकि हम जिम्मिदार हैं हमारा उद्देश नहीं है कि इस अश्लील कंटेंट को माप तक पहुचाएं हमारा उद्देश केवल सच आप तक पहुचाना है धड़ा धड़ जो आप हमको लगता पूरी जिम्मिदारी के साथ में दरसल दिख रहा है और जो वाकई उरिजिनल है इसके बीच्पें पहला फर्किया है है कि ये पहले से कहीं ज्यादा ब्राइट पहले से कहीं ज्यादा साफ है जो बलरेश को हमने कर रखा है दूर आज गो गूलोजी को भी इससे समझने का प्रयास कीजेगा कि किस सफाई के साथ में आजकल नकल की जाती ये असली सीडी है फुल स्क्रीन पर आप देख रहे हैं आप देखेगा कितनी सफाई के साथ में आज के दौर में डिजिटल वर्ल्ड में या डिजिटल तरीके से आप चीजों को कॉपी कर सकते हैं डिजिटल तरीके से आप मॉर्फिंग कर सकते हैं मॉर्फिंग मने छिड़का नहीं आप कंटेंड को कैसे किसी एक चेहरे को रिप्लेस कर सकते हैं किसी एक आर्टिकल को रिप्लेस कर सकते हैं किसी एक स्थिती को बदल सकते हैं ये सब आप इन दो तस्वीरों से समझ सकते हैं एक असली CD एक नकली CD और दावाम क्यों कर रहे हैं बताते रहेंगे जुड़े रहे हैं आप अमारे साथ इसलिए आपको नकली CD में थोड़ा सा और disturbance दिखेगा blur दिखेगी आपको उसकी sharpness कम लगेगी असली CD हमारे source ने हम तक दी है हमने परताल करके इसको निकाला है हमने इसकी कोई copy नहीं बनाई हमने इसमें कोई छिड़कानी नहीं की इसलिए आप इसको ऐसा देख पा रहे हैं दोनों का test नहीं हुआ है लेकिन अगर बिना test के इतने बड़े allocation लग सकते हैं तो इस CD में और खास तोर से इसके content को लेकर के जो आरोप हैं उनको लेकर के विचार होना चीए एक बार हम दर्शकों को फिर से बता देते हैं जबते कि हम इसका पूरा असली खुलासा करें कि आखिर इसमें क्या छिर्षार की गई एक बार हम फिर अपने दर्शकों को दिखाना चाते हैं कि वो दौनों CD देख ले कि और पूरी तरीके से आश्वस्त हो जाएं कि जो दौनों पिक्चर हैं वो एक ही कमरे की है मेरे साथ स्टूडियो में गैस भी बैठे हैं उनके मन में भी जिग्यासा है कि आखिर हम क्या दिखाने वाले लेकिन चुकि हम एक जिम्मेदार पतकायता यहाँ पर करने की कोशिश कर रहे हैं तो यह देख ले दर्शक फिर से कि आखिर क्या-क्या दौनों सीवीज में आइटम है क्या-क्या उस कमरे में रखा हुआ है एक बार वो पिक्चर फिर से दिखा दे चलिए मैं कोशिश करता हूँ और अपने टीम से कहता हूँ कि जरा आर्टिकल्स के नाम जम ने लिखे थे वो आली तस्वीर को एक बार लाया जाए टीवी स्क्रीन के उपर एक बार दिखाया जाए उसको जिसमें सारे आर्टिकल्स हमने कमपेर कियें दर्शक सच अगर समझना है तो आपको नजर बना के रखनी पड़ेगी देखे जरा यह आर्टिकल्स नमबर वन पलंग नमबर दूसरा रजाई जो एक दम कॉर्णर में आपको दिख रहे है सबसे पास कैमरे के कैमरा छिपा कर रखा गया होगा जाहिर सी बात है इसके बात के आर्टिकल्स आप देखिए एक आईना भी आपको नजर आ रहा है कमरे के अंदर ही और आईने के साथ-साथ आपको कुछ एक बलर हिस्सा दिख रहा है और ये दोनों सी बी में आप देखिए वैसी के वैसी कॉपी में है जैसी असलियत में था आईना दोनों में है मेकप का सामान दोनों में है रजाई दोनों में है पलंग दोनों में है साथ में कपड़ा जो रजाई के उपर पड़ा हुआ है नीले रंकाम को दिखाई पड़ रहा है ये दोनों में है असली CD की sharpness थोड़ी जादा है नकली CD की sharpness कम है और blur वाला हिस्सा वो हम आप तक पहुचा नहीं सकते हैं क्योंकि blur वाले हिस्से में जिस तरीकी की अश्ली लरकते हो रही हैं या चल रही हैं ये किसी के जैसे भी पल हो आप इसे निजी भी कह सकते हैं आप इसे नैतिकता से भी जोड सकते हैं लेकिन इस हिस्से को हम नहीं दिखा रहें आप तक क्योंकि हम सब मिलकर केवल सच की परताल कर रहे हैं इस content की परताल कर रहे हैं एक बार फिर से देखिए ज़रा IBC 24 पर सबसे बड़ा खुलासा असली CD नकली CD दोनों के आर्टिकल्स को आप देखिए वह वही कमरा वही एंगल वही कैमरा दिखता है पलंग दोनों में है रजाई दोनों में है कपड़ा दोनों में है मेकप का सामान dressing table की उपर पड़ा हुआ एक जैसा आईना दोनों में एक जैसा और बनेरी हमारे साथ में ये परत दर परत हम आपके सामने रख रहे हैं जैसे ही सच हमारे पास आया हमने इस परताल को और गहन किया एक्सपर्ट के साथ में भी हम इस बात को और परताल कर रहे हैं कि क्या इसमें और है और किस तरीके से इसको मॉर्फ किया गया या किस तरह से इससे छेड़कानी की गई टेक्निकल वाशन मा आप इससे मॉर्फ करना कहते है सब कुछ आपके सामने रखेंगे कोशिश हमारी होगी कि वो expert आपको demonstrate भी कर सकें अगर कर पाए तो क्योंकि वक्त कम है और ये content आपके सामने हमको रखना है दोनों तस्वीरों को आप जरा देखे और जो सबसे बड़ा सवाल जो आप लगतार हमको hashtag करके भेज रहे है कि ये थोड़ी से आपको blur दिख रहे है तो आपको बता दे blur हमने किया हुआ है चाहे असली हो चाहे नकली दोनों को blur हमने किया है क्योंकि इस हरकत को हम सब के सामने नहीं लाना चाहते ये किसी के जैसे भी पल है लेकिन इसमें क्या हो रहा है पंदाज अलगा सकते है एक कमरा है बंद कमरा है बन कमरे में एक विस्तर है, विस्तर की उपर रजाई है, दो व्यक्तिस में हैं, जो बलर किये गए हैं, प्रुष है, एक मैला हैं, और साती सात में वो आर्टिकल जो एक जैसे दोनوں में दिख रहे हैं, लेकिन एक असली है और एक नकली है और साती सात में रवी जी काफी सारे लोग तो हवेर हैं काफी सारे लोग चुकि आजकर सोशल मीडिया पर अलगलग पक्षों में बटे होते हैं ये भी अपने आप में बहुत बड़ी विडमगना है कि बिना सच को पूरी तरह पड़ताल किये बिना सच को पूरी तरह जाने आजकल दो वर्गों में social sites के उपर लोग बढ़ जाते हैं deliberately या हम यूँ कह सकते हैं कि कुछ प्रेरित तोर के उपर बढ़ जाते हैं लेकिन उन सबसे हमारी गुजारिश है कि आप सच को पूरा देखिए परकिए और पूरी जिम्मिदारी से हम दिखा रहे हैं हम न इस की बात नहीं कर रहे हैं कोई पक्षपात नहीं करना चाहते हैं इसलिए एक एक करके परत दर परत आपके सामने चीज़े हम रख रहे हैं जो दर्शक हमारे साथ में अभी जुड़े हैं उनको बता दें कि दरसल पिछले 40-45 घंटों में कुछ CDs और कुछ वीडियो क्लिप्स आप सब के पास आए होंगे या काफी सारे लोगों के पास भेजे गए इस वीडियो क्लिप में एक कमरा दिखता है एक बिस्तर दिखता है एक रजाई दिखती है एक आईना दिखता है और इसके उपर दो व्यक्ति दिखते हैं जिसमें से एक पुरुश और एक महिला है पार्टी ने उनका साथ दिया जाच की मांगी एक पत्रकार जो दिल्ली में हैं लेकिन शत्तीस गड़ मूल के हैं उनको गिरफतार कर अभी लाया जा रहा है हमारे कार्टम चलते चलते तक वो यह आ सकते हैं उनसे भी हम बात करेंगे कि आखिर उनके पास में जो सच है और जो आते थे यह वो सच है जिसको बदला गया यह वो सच है जिसको बदल करके प्रयास किया गया कि संसनी फैलाई जाए हमारा मकसद नहीं कि हम कोई संसनी फैलाएं यह नकली सीडी का चेहरा है आप चाहते दें कि हम इन चेहरों को उजागर करें तो आप देख रहे हैं यह नकल किया और कहा कि ये नकली है नकली है अब आप देखिए जरा असली सीडी का चहरा क्यों हमने कहा कि असली सीडी है मारे पास में है ये देखिए ये असली सीडी का चहरा गोर से देखिए जरा अच्छे से देखिए बिना संसनी पहलाए बोल रहे हैं आपसे जिम्मेदारी से आपको दिखाए गए यह असली सीवी का चहरा है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं अगर आप थोड़ा सा गौर से देखेंगे आप समझ जाएंगे 36 गड़ की उचाईयों को आगे लेकर के जाएं और 36 गड़ का समर्द साली 36 गड़ बने उसमें आपका मेरा सबका योगदान रहे